नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, HSSC CET complete हो चुका है, यानी कि एग्ज़ाम हो चुका है। उसके बाद अभी जो सीईटी के तहत भर्तियां होनी है वो बाकी है, इसलिए सीईटी क्वालिफाई नेचर हो या फिर चार गुना कैंडिडेट बुलाए जाएं, इन सभी को लेकर बड़ी खबर आ रही है। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, ये इसीलिए हमने लिखा है। तो चलिए साथियों, बड़ी खबर आपको दिखाते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए अब देख लेते हैं आज की बड़ी खबर। ये बड़ी खबर न्यूज़पेपर में आई है साथियों। आपको भी पता होगा कि सीईटी क्वालिफाई को लेकर ज़्यादातर कैंडिडेट हैं वो किसी भी तरह से अपनी बात आगे पहुंचा रही हैं, चाहे सोशल मीडिया हो या फिर वो ज्ञापन देकर हो या किसी भी प्रक्रिया के तहत। लेकिन कुछ एक युवा वो भी हैं जो अच्छे नंबर सीईटी में पा चुके हैं, ये हम कह सकते हैं, लेकिन वो चाहते हैं कि अब सीईटी क्वालिफाई ना हो, चार गुना में उनका तो नंबर आ जाएगा। लेकिन साथियों ये बता दें कि अगर वो कैंडिडेट क्वालिफाई हो चुके हैं, यानी कि उनका चार गुना में नंबर आ भी जाएगा, तो उनको इन कैंडिडेटों से कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि अगर उनकी तैयारी अच्छी है तो वो उस एग्जाम में भी ज़्यादा नंबर ले लेंगे। तो वो तो एक सोच का फ़र्क है। अब देखते हैं कि क्या वो सोच रखते हैं। लेकिन ये बड़ी खबर आई है कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल का एक बड़ा प्रोजेक्ट सीईटी पूरा हो गया है। पाँच और छः नवंबर को सरकार ने जो मुफ्त बसों की सेवा दी है उससे युवा खुश रहे हैं, ये बात एकदम सही है। मगर अब गलियारों में सबसे ज़्यादा सीईटी को पात्रता परीक्षा बनाने की चर्चा चल रही है। जितने भी उम्मीदवारों ने सीईटी दिया है उनमें से अधिकतर ने सोशल मीडिया पर सीएम मनोहर लाल खट्टर जी से आग्रह किया है कि ग्रुप सी के जिन पदों के लिए भर्ती होने जा रही है उनके लिए सीईटी को पात्रता परीक्षा है वो माना जाए। अभी तक सरकार ने फैसला कर रखा है कि जितने पद रिक्त हैं उनके चार गुना कैंडिडेटों को ही बुलाया जाएगा। अब साथियों देखना ये होगा कि क्या होता है। कल आपने भी सुना होगा एक सॉन्ग भी रिलीज हो चुका है सीईटी क्वालिफाई को लेकर। क्वालिफाई होना चाहिए जिससे सभी युवा है वो दूसरा एग्ज़ाम दे पाएँ। अगर वो मेहनत करते हैं तो वो दूसरे एग्ज़ाम में सिलेक्ट होकर जॉब पा जाएंगे, अगर नहीं मेहनत करते हैं तो रह जाएंगे। लगने तो ये पता है कि बयालीस जारी हैं, लेकिन कम से कम उनको दूसरा एग्ज़ाम देने का मौका तो दे दिया जाए। और जो साथी चाहते हैं कि सीईटी क्वालिफाई ना हो, उनको ये बात सोचनी चाहिए कि उनको कोई नुकसान नहीं होने वाला। अगर ये कैंडिडेट सीईटी के बाद वाला जो दूसरा एग्ज़ाम है वो देते हैं तो टॉप चार गुणाओं में आने वाले कैंडिडेटों को भी कोई नुकसान नहीं होगा। उनकी तैयारी इतनी है तो वो उस एग्ज़ाम में भी ज़्यादा नंबर पा जाएंगे, इसमें दिक्कत क्या आ रही है। अब वो तो हर कैंडिडेट की अलग-अलग सोच रहती है। आपको क्या लगता है कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। हम पहले भी आपका ये मुद्दा उठाते रहे हैं, आगे भी लगातार आपका ये मुद्दे उठाते रहेंगे। जो भी आपकी समस्याएं हैं उनको उठाना हमारा काम है, जो हम बखूबी कर रहे हैं। ऐसे ही और भर्तियों के अपडेट अगर आप पाना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अपना महत्वपूर्ण समय देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।